सुपर फास्ट दोस्तों, इतना जल्दी दोस्तों फॉर्म भी भरा जाएगा और परीक्षा भी हो जाएगा। पटना हाई कोर्ट में दोस्तों 550 post के लिए भर्ती आया है और इसमें क्या है ना दोस्तों कि इसमें 1200 रुपया लग रहा है, 1200 रुपया ओबीसी हो चाहे जनरल हो, एससी एसटी का 600 रुपया लग रहा है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात दोस्तों है कि बीए में जो लोग सेकेंड आए हैं, क्या वो लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, निगेटिव मार्किंग है कि नहीं है, और इसमें जो दोस्तों कंप्यूटर टेस्ट होने वाला है उसमें क्या पूछा जाएगा, और यहाँ पे परीक्षा ओएमआर पे होगा कि ऑनलाइन होगा, और सारी चीज़ें जो इससे रिलेटेड है सब हम लोग जानेंगे यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे दोस्तों बड़ी वैकेंसी आई है पटना हाई कोर्ट में। एक महीना दोस्तों इसका फॉर्म भराएगा, फॉर्म का आवेदन होना शुरू हो चुका है और 30 अप्रैल को यहाँ पे देख सकते हैं कि दोस्तों 30 अप्रैल को परीक्षा ले लिया जाएगा। Patna assistant, Patna high court assistant का दोस्तों वैकेंसी है, पूरे सात साल के बाद दोस्तों वैकेंसी आया है। 2016 में आया था और ये 2023 में दोस्तों वैकेंसी आया है। post का नाम है पटना हाईकोर्ट असिस्टेंट। प्रारंभिक परीक्षा दोस्तों 30 अप्रैल को होगी, यानी कि ढाई महीने के बाद। सीरियस लोग ध्यान दीजिएगा, जो लोग सीरियस होंगे वही लोग अप्लाई करेंगे, क्योंकि पैसा दोस्तों यहाँ पे मोटा रकम लग रहा है बारह सौ रुपया। बारह सौ रुपया कोई फेंका हुआ नहीं है। आप लोग सीरियस होकर पढ़ाई कर रहे होंगे। और एक और बात, क्या सबसे ज्यादा आपको फोकस करना होगा? ग्रामर। ग्रामर दोस्तों आपको सबसे ज्यादा फोकस करना होगा, बताएंगे क्यों। और जीके, ग्रामर जीके का कितना रोल है ये पता चल जाएगा, हिंदी ग्रामर हो चाहे अंग्रेजी ग्रामर हो, क्योंकि यहाँ पे हिंदी दिया गया है ना सिलेबस में। पहले देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पे देखिए 18 साल एज है और यहाँ पे ग्रेजुएशन किसी भी विषय से अगर आप किए हैं, फर्स्ट है सेकेंड है, कोई फर्क नहीं पड़ता है दोस्तों, अप्लाई आप कर सकते हैं, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। कंप्यूटर सर्टिफिकेट चाहिए छः महीना का या छः महीना से ऊपर वाला भी है तो चल सकता है। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं। और फी देख सकते हैं कि बारह सौ रुपया है। पटना हाई कोर्ट में दोस्तों सात साल के बाद 550 post के लिए भर्ती निकाला गया है। मुख्य परीक्षा भी दोस्तों होगा। पीटी तो दोस्तों छांटने के लिए होता है, इसमें तीन ठो होता है, एक तो होता है पीटी, एक होता है मेंस और तीसरा होता है इंटरव्यू। लेकिन पीटी क्या होता है ना कि लाखों लोग अप्लाई कर देते हैं, मान लीजिए पाँच छः लाख लोग अप्लाई कर दिए तो सारे के सारे लोग थोड़े मुख्य परीक्षा में बैठेंगे। मुख्य परीक्षा में केवल दोस्तों साढ़े पाँच हजार लोग बैठेंगे, ठीक है, साढ़े पाँच हजार लोग बैठेंगे। तो करता क्या है ना कि पीटीए में छांट देता है। यहाँ पे तो लिखा गया है कि 40% आपको कम से कम चाहिए, लेकिन 40% में दोस्तों बात बनने वाला नहीं है। आज के ज़माना में कंपटीशन इतना बढ़ गया है कि अब 40% 100 में 40 ला के क्या कीजिएगा, कम से कम दोस्तों आपको पैंसठ प्लस या 70 का ही आपको लाना होगा, तभी आप मुख्य परीक्षा में बैठने के लायक रहेंगे। बिहार में दोस्तों, बिहार में पटना हाई कोर्ट असिस्टेंट का 550 पदों के लिए भर्ती निकला है। फॉर्म भरने की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है, मार्च तक फॉर्म भराएगा, उसके बाद 30 अप्रैल को परीक्षा हो जाएगा। सीरियस अगर है पढ़ाई को लेकर के आप जरूर इस फॉर्म को अप्लाई कीजिएगा। और यहाँ पे महिलाओं को आरक्षण भी दिया गया है, इसी 550 post में दोस्तों उनका भी है और 35% उनको आरक्षण है।
और यहाँ पे देखिए मेंस जो मेरिट है, मेरिट बनेगा मेंस और इंटरव्यू के आधार पे। पीटी केवल छटनी का काम करता है, मेंस का आपका नंबर देखा जाएगा। दूसरी बात कि कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट दोस्तों क्वालिफाइंग नेचर का होगा। इसका मतलब क्या है, कंप्यूटर आप अगर रिटर्न निकाल लेते हैं, पीटी निकाल लेते हैं, उसके बाद अगर आप दोस्तों मेंस निकाल लेते हैं, ठीक है, तो मेंस निकालने के बाद क्या होता है, एक होता है कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट। उसमें क्या किया जाएगा ना कि आपके सामने कंप्यूटर दे दिया जाएगा या कंप्यूटर के सामने आपको बैठा दिया जाएगा। अब वहां पे आपको एमएस वर्ड में कोई आर्टिकल वगैरह अंग्रेजी में दे दिया गया, कहा गया कि उसको आप लिख दीजिए, हो सकता है ऐसा, या फिर कौन सा माउस है, कौन कीबोर्ड है, मदरबोर्ड कौन है, सीपीयू कौन है, आए ये सब पूछा जाए, इनपुट डिवाइस कौन सा होता है, आउटपुट डिवाइस कौन सा होता है, आए कैसे काम करता है कंप्यूटर, ये सब बेसिक चीज, ये क्वालिफाइंग नेचर का, इसका नंबर नहीं इसमें है, ठीक है। वो आपसे पूछ करके आपका अंडरस्टैंडिंग देखा जाएगा, फिर आपको पास कर दिया जाएगा। तो ये कब होगा, पीटी देने के बाद पास कर जाते हैं तो मेंस होगा, उसके बाद होगा computer proficiency test qualifying nature का। प्रारंभिक परीक्षा, अब हिंदी दोस्तों आएगा तो हिंदी में कोई कहानी थोड़े पूछेगा आपसे, ऐसा थोड़े पूछेगा कि फलना कहानी में पिताजी का नाम क्या था, वो तो ग्रामर रहेगा ना, संधि समास प्रत्यय यही सब रहेगा आपको। जितना भी ग्रामर है बढ़िया से पढ़ लीजिएगा, मुहावरा वगैरह देख लीजिएगा। अंग्रेजी में क्या है, साइनोनेम, एंटोनेम, आपका फ्रेजल वर्ब, ये सब जितना भी ये ग्रामर होगा, ग्रामर सेक्शन ये दोनों ऐड करेगा देखिए। और यहाँ पे जीके, यही आपका मेन है। जीके में आपको साइंस से भी क्वेश्चन रहेगा, आपको इकोनॉमिक्स से भी रहेगा, और उसमें सारे ऐड रहेंगे, जो भी जनरल साइंस रहेगा और जनरल नॉलेज भी रहेगा, करंट अफेयर भी रहेगा, सब मिला के 25 नंबर, कंप्यूटर से 10 नंबर, ठीक है, ये टोटल मिला के 100 नंबर आपका प्रारंभिक परीक्षा हो गया। इसमें आपको कम से कम 70 तक तो लाना ही पड़ेगा दोस्तों, पैंसठ प्लस तो इतना रख लीजिए आप, पैंसठ प्लस अगर लाते हैं तो फिर पार करके मुख्य परीक्षा में चल जाएंगे। मुख्य परीक्षा में जाएंगे, हिंदी 40 नंबर का लिखना होगा। इससे पहले जो परीक्षा होगा पीटी वाला, ये ओएमआर सीट पर होगा, ठीक है, भरने वाला, ऐसा नहीं कंप्यूटर पर नहीं होगा, ठीक है, ये ओएमआर सीट पर होगा। ये 100 में 70 अगर ला देते हैं आप, पैंसठ प्लस ला देते हैं, मान के चलिए पैंसठ सत्तर में बोल रहा हूं जान के कि पैंसठ सत्तर के बीच में आपका जाएगा, तो इसमें से साढ़े पाँच सौ जो post है, साढ़े पाँच सौ जो post है, तो साढ़े पाँच हजार लोगों को क्या करेगा, मुख्य परीक्षा में बैठाएगा। अब ये जो साढ़े पाँच हजार लोग मुख्य परीक्षा में बैठेंगे, इनमें इनको हिंदी से चालीस अंक, तो हिंदी में क्या पूछेगा, हिंदी में आपसे हो सकता है कि कोई आ, किसी पर निबंध लिखने के लिए दे दे या फिर कोई लेटर लिखने के लिए दे दे, तो यही सब दोस्तों इसमें आता है। अंग्रेजी में साठ नंबर का पूछेगा, क्या पूछेगा भाई, ये इसमें ए से पूछ सकता है, ए से लेटर राइटिंग पूछ सकता है, यही सब पैराग्राफ दे सकता है उसके बारे में, मतलब एक्सप्लेन करके लिखने के लिए किसी चीज पर।
क्योंकि हो सकता है एग्जाम में पूछ दे कि अनएम्प्लॉयमेंट पे एक एसे लिखिए, कोई एसे आपको आएगा, कोई चीज़ पर पैराग्राफ लिखने के लिए आएगा तो आपको लिखने आएगा तभी तो लिखने आएगा तभी तो लिखेंगे, ट्रांसलेशन बनाने के लिए आ जाएगा। तो ये सब चीज़ें होती है। तो ग्रामर सेक्शन आपका मजबूत रहना चाहिए और लिखना आना चाहिए। अगर आपसे कह दे कोई कि 20 लाइन अंग्रेजी में लिख दीजिए किसी भी टॉपिक पे, तो आप लिख दें, इतना आपके अंदर गट्स होना चाहिए, ठीक है। तभी देखिए ये मुख्य परीक्षा में आप पास कर पाएंगे, क्योंकि मेरिट इसी पे बनेगा भाई, मेरिट इसी पे बनेगा। साढ़े पाँच हजार जो विद्यार्थी रहेंगे, साढ़े पाँच हजार लोग जो मेंस में बैठेंगे, उसमें से केवल साढ़े पाँच सौ लोगों को ही लेना है, केवल 500 लोगों को लेना है, इतना जान जाइए, साढ़े पाँच सौ। तो साढ़े पाँच सौ लोगों को लेगा और बाकी जो साढ़े चार हजार छांटेगा वो किसमें छांटेगा? अंग्रेजी, जिनका अंग्रेजी कमजोर होगा वो छंट जाएंगे, जिनका हिंदी कमजोर होगा वो छंट जाएंगे। बात को समझिए। और मेरिट बनेगा 110 नंबर पे, यानी कि इसमें से मान लीजिए आपका मुख्य परीक्षा में आ गया 70 नंबर, ठीक है, इसमें 70 आ गया और इसमें 10 ये आ गया, 80 नंबर हो गया। जिसका ज़्यादा आएगा मुख्य परीक्षा में उसी का समझिए कि यहाँ पे नौकरी लगेगा, सीधा सा बात है। और यही सब बात है दोस्तों। प्रारंभिक परीक्षा ओएमआर सीट पर लिया जाएगा, एडमिट कार्ड भी आपको ऑनलाइन ही डाउनलोड करना पड़ेगा। बिहार में दोस्तों पटना हाई कोर्ट में असिस्टेंट की भर्ती निकली हुई है और इसका दोस्तों फॉर्म भराना स्टार्ट हो गया है। बारह सौ रुपया दोस्तों फॉर्म भराई लग रहा है जनरल ओबीसी का, और एस सी एस सी टी छः सौ रुपया लग रहा है। और दोस्तों पीटी और मेंस और इंटरव्यू होगा, और यहाँ पे पीटी का सिलेबस हमने बता दिया है। फॉर्म भरना दोस्तों स्टार्ट हो गया है, जाकर के फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। सीरियस कैंडिडेट ही फॉर्म अप्लाई करेंगे और आवेदन शुरू होने के ठीक ढाई महीने के बाद परीक्षा हो जाएगा। परीक्षा लेने में ये डेट पहले ही निकाल चुके हैं, ऐसा नहीं है कि डेट बाद में, डेट ऑलरेडी निकल चुका है। तीस अप्रैल को परीक्षा होगा, जाकर के नोटिफिकेशन देख लीजिए। कम से कम अट्ठारह साल किया है, आप बीएससी किए हैं, बीकॉम किए हैं, बीटेक किए हैं, बीए किए हैं, कितना भी परसेंटेज हो आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई बाउंड्री नहीं है कि आपका इतना परसेंट होना चाहिए, आपको फर्स्ट होना चाहिए, सेकंड होना चाहिए, ऐसा कोई भी बात नहीं है। जाकर के फॉर्म अप्लाई कीजिए। अगर आपका ग्रामर सेक्शन दोस्तों मजबूत है ना, मान के चलिए ग्रामर सेक्शन मजबूत है ना, चाहे इंग्लिश का हो चाहे हिंदी का हो, तो आप किला फतह कर सकते हैं। अगर ग्रामर कमजोर है तो दोस्तों फिर तो दिक्कत हो जाएगा, है ना। मेन तो मुझे यही लग रहा है इसमें, तो यही बात है दोस्तों। और फॉर्म अप्लाई होना शुरू हो चुका है, बारह सौ रुपया लग रहा है इसमें। महिला आरक्षण पैंतीस परसेंट है, मिनिमम एज अट्ठारह साल आपका होना चाहिए।